कि सबसे पहले इस टाइप के सेंटेंसेज में ऑब्जेक्ट का चुनाव करेंगे, उस ऑब्जेक्ट के अनुसार इज आ एम का चुनाव करेंगे, नॉट की जरूरत पड़ेगी तो नॉट लगाएंगे, जैसे इसमें नॉट कह रहा है, नहीं कह रहा है तो नॉट लगेगा इसमें। उसके बाद बीइंग लगाएंगे, उसके बाद जो है लेट लगाएंगे, उसके बाद ओ डब्ल्यू यानी कि अदर वर्ड्स, जो भी अदर वर्ड्स होगा उसको लिखेंगे। ओके, अब इसी स्ट्रक्चर पर इस सेंटेंस को अरेंज कर देना है, वेरी सिंपल। ओके, तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, मुझे। तो क्या करेंगे बाबू, मुझे क्या अंग्रेजी आई लिखेंगे। पैसिव वॉइस में मुझे क्या अंग्रेजी क्या होता है, आई, और एक्टिव वॉइस में क्या हो जाएगा, मी हो जाएगा। हो सकता है कि ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव फॉर्म में हो तो, तो क्या करेंगे, मुझे काम करने नहीं दिया जा रहा है, तो कहेंगे आई, आई के अनुसार एम लगा देंगे बाबू। उसके बाद नहीं कह रहा है तो नॉट लगा देंगे, I am not. उसके बाद बीइंग लगाएंगे, उसके बाद क्या करेंगे बाबू, लेट लगाएंगे, उसके बाद अदर वर्ड्स। तो अदर वर्ड्स क्या है बाबू, कि मुझे काम करने नहीं दिया जा रहा है, तो कहेंगे I am not being let do work. काम करना का अंग्रेजी होता है do work. अब सेंटेंस तैयार हो गया, मुझे काम करने नहीं दिया जा रहा है, इसका ENGLISH क्या होगा, I am not being let do work. Okay, अब कहा जाए कि मुझे ENGLISH बोलने नहीं दिया जा रहा है, या उन लोगों को ENGLISH बोलने नहीं दिया जा रहा है, या गरीबों को डीएम से मिलने नहीं दिया जा रहा है, गरीबों को मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिया जा रहा है, तो कैसे बोलेंगे बाबू, गरीबों को मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिया जा रहा है, तो क्या कहेंगे, the poor, अब पुअर हो गया यानी कि प्लुरल हो गया तो आ लगेगा, और नहीं नेगेटिव ही है तो नॉट लगेगा, आईएनजी लगेगा तो आईएनजी के बदले क्या हो जाएगा, बीइंग हो जाएगा, यानी कि गरीबों को मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिया जा रहा है, तो रहा है ना, पैसिव वॉइस हो गया तो बीइंग लग जाएगा, आईएनजी नहीं लगेगा, तो क्या कहेंगे, the poor are not being let meet to the CM. Sentence का कंसेप्ट समझ लीजिए एक बार बाबू, क्या कह रहा है कि the poor are not being let meet, यानी कि गरीबों को मिलने नहीं दिया जा रहा है, किससे, करे कि टू द सीएम, यानी कि मुख्यमंत्री से। अगर डीएम होगा तो टू द डीएम कहेंगे, यानी कि डीएम से मिलने नहीं दिया जा रहा है, और प्रधानमंत्री से नहीं मिलने दिया जा रहा है, तो क्या कहेंगे, the poor are not being let meet to the prime minister, to the president. बहुत आसान है बाबू, बशर्ते कि आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया। ओके, अगर कंसेप्ट क्लियर हो जाए तो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल इजी है। आइए जो है हम लोग थर्ड सेंटेंस देखते हैं बाबू, यानी कि सेंटेंस नंबर थ्री। जैसे आपको ENGLISH में बोलना हो कि मुझे अंग्रेजी सीखने नहीं दिया जा रहा है, या मुझे अंग्रेजी में एप्लीकेशन लिखने नहीं दिया जा रहा है, तो कैसे बोलेंगे, मुझे अंग्रेजी में एप्लीकेशन लिखने नहीं दिया जा रहा है, तो कहेंगे बाबू I am not being let write an application in English. इसी का हिंदी क्या निकलेगा बाबू? कि मुझे ENGLISH में एप्लीकेशन लिखने नहीं दिया जा रहा है। क्या कह रहा है? I am not being let write, यानी कि मुझे लिखने नहीं दिया जा रहा है। क्या? तो an application, application in English, English में मुझे चाय पीने नहीं दिया जा रहा है, मुझे चुनाव लड़ने नहीं दिया जा रहा है। और आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया। आपको खुद से सेंटेंस बनाना है बाबू। हजारों के संख्या में सेंटेंस आप लिख सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं। बहुत ईजी है, बहुत आसान है, क्योंकि स्ट्रक्चर भी आपके सामने है और मैं भी आपके साथ हूं। एक सेंटेंस और बनाऊंगा, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना है बाबू। सेंटेंस नंबर 4, जैसे कहा जाए कि उन लोगों को खेलने नहीं दिया जा रहा है या गरीबों को खेलने नहीं दिया जा रहा है, तो क्या कहेंगे बाबू? The poor are not being let play. इसी का मतलब होता है कि गरीबों को खेलने नहीं दिया जा रहा है। ओके, यानी कि the poor are not being let play, गरीबों को खेलने नहीं दिया जा रहा है। और वहां तो कहेंगे देयर, यहां तो हेयर, जो भी ओ डब्ल्यू में होगा उसको नोट कर देंगे। इट्स वेरी सिंपल। मेरे ख्याल से आप सबका कंसेप्ट क्लियर हो गया कि कैसे जो है लेट का मदद करते हुए इस टाइप का सेंटेंस हम लोग बोलेंगे, यानी कि मुझे काम करने नहीं दिया जा रहा है, मुझे पानी नहीं पीने दिया जा रहा है, उसे बोलने नहीं दिया जा रहा है, उन लोगों को आने नहीं दिया जा रहा है, गरीबों को मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिया जा रहा है, हम लोगों को चुनाव लड़ने नहीं दिया जा रहा है। इस टाइप का सेंटेंसेज आप आसानी से बना सकते हैं। आई थिंक आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया है। ओके, और इतना जो है लेक्चर देने के बाद भी अगर आपका कंसेप्ट नहीं क्लियर हुआ हो तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये रहा मेरा पर्सनल नंबर बाबू, nine eight five two four three five double seven four.
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.